दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने पैसेंजर्स को मेट्रो में शराप की दो बोतले ले जाने की छूट दे दी है ये बोतले सिल्बंद होनी चाहिए पहले के आदेश के अनुसार एरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन को छोड़ कर दिल्ली मेट्रो में शराब ले जाने पर प्रतिबंद लगा दिया गया था CISF और DMRC के अधिकारियों की एक समीती ने इस आदेश की समिक्षा के बाद फेसला लिया है DMRC के अधिकारिक बयान में कहा है कि मेट्रो परिसर के अंदर शराप पिना सक्त बना है मेट्रो यात्रियों से अपिल की है कि वो यात्रा करते समय शिष्टा चार बनाये रखे यदि कोई यात्री शराप के नशे में अभद्र वेवार करते वे पाया जाता है तो उस पर कानूनी कारवाई की जाएगी मेट्रो के अंदर प्रतिबंधित वस्तूओं के संशोधित नियमों को मेट्रो की वेबसाइट पर अपडेट किया गया है दिल्ली मेट्रो ने यात्रियों को प्रतिवेक्ती एक से ज़्यादा लाइटर या माचिस ले जाने पर भी रोक लगा दी है मेट्रों के साथ साथ एर इंडिया ने भी शराब पर अपने दिशा निर्देश अपडेट किये हैं इनमें कहा गया है कि यात्री को तब तक शराब पिने की पर्मिशन नहीं दी जानी चाहिए जब तक कि उन्हें कैबिन क्रूँ शराब न परूसे केविन क्रू को उन यात्री पर ध्यान देना चाहिए जो खुद की लाई शराब का सेवन कर रहे हो इसी के साथ बने रहे है राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद